धातुओं से आप परिचित हैं और उनके कुछ सामान्य भौतिक गुणों के बारे में भी आप जानते हैं। धातुओं के रासायनिक गुणों का अध्ययन करने के लिए आज हम Tanu Aml के साथ कुछ धातुओं की अभिक्रियाशीलता की जांच करेंगे। इस प्रयोग के द्वारा हम Tanu Amlon Ke Saath Dhatuon Ki Abhikriyasheelata की तुलना करेंगे। अधिकांश धातुएं Tanu अम्लों से अभिक्रिया कर लवण बनाती हैं और साथ ही हाइड्रोजन गैस निकलती है, परंतु इनकी अभिक्रिया करने की दर भिन्न हो सकती है। इस प्रयोग को करने के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है पांच धातुएं मैग्नीशियम, एल्यूमीनियम, जिंक, आयरन एवं कॉपर, Tanu सल्फ्यूरिक अम्ल, एक ड्रॉपर, पांच परख नलियां, परख नली स्टैंड, रेगमाक का टुकड़ा। हमने परख नली स्टैंड पर पांच परख नलियां रखी हुई हैं, जिन पर ए, बी, सी, डी और ई के लेबल लगे हुए हैं। साथ ही प्रत्येक लेबल पर उस धातु का नाम भी लिखा है जिसे उसमें डाला जाएगा। अब हम Tanu सल्फ्यूरिक अम्ल के दो-दो एम एल हर परख नली में डालते हैं। हमने सभी परख नलियों में Tanu सल्फ्यूरिक अम्ल डाल दिया है। अब हम सभी परख नलियों में धातुओं को डालने से पहले ये सुनिश्चित कर लें कि धातु की सतह अच्छी तरीके से रगड़कर रेगमाक से साफ कर लें, ताकि उस पर कोई भी ऑक्साइड की परत ना जमी हो। हम सबसे पहले मैग्नीशियम का टुकड़ा लेते हैं और मैग्नीशियम धातु की सतह को रेगमाक से अच्छी तरीके से रगड़कर साफ करते हैं।
इस साफ मैग्नीशियम धातु के टुकड़े को हम परख नली ए में डालते हैं। परख नली ए जिसमें मैग्नीशियम है, आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस निकलनी बहुत तीव्र गति से शुरू हो गई है। अब हम परख नली बी में जिंक का टुकड़ा डालते हैं और आप देख रहे हैं कि परख नली बी में हाइड्रोजन गैस निकल रही है। उसके बुलबुले की तीव्रता परख नली ए की तीव्रता से कम है। परख नली सी में एल्युमिनियम धातु डालते हैं, लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं, एल्युमिनियम धातु के डालने पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया बहुत ही मंद गति से हो रही है। परख नली डी में आयरन धातु का टुकड़ा डालते हैं और परख नली ई में कॉपर टर्निंग का टुकड़ा। जैसा कि आप देख रहे हैं, परख नली ए में मैग्नीशियम धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। परख नली ई जिसमें कॉपर धातु है, कोई अभिक्रिया नहीं होती। परख नली ए जिसमें मैग्नीशियम धातु है, उसमें तीव्र अभिक्रिया होती है। परख नली बी जिसमें एल्युमिनियम धातु है, मैग्नीशियम से कम तीव्र अभिक्रिया होती है। परख नली सी जिसमें जिंक धातु है, एल्युमिनियम से कम तीव्र अभिक्रिया होती है। परख नली डी जिसमें आयरन धातु है, जिंक से कम मंद अभिक्रिया होती है। और परख नली ई जिसमें कॉपर धातु है, कोई भी अभिक्रिया नहीं होती। दी गई धातुओं में से मैग्नीशियम सबसे अधिक अभिक्रियाशील है और कॉपर सबसे कम अभिक्रियाशील। इनके बीच घटते क्रम में एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन है।
इस प्रयोग के प्रेक्षणों को हम सारणी में इस प्रकार दिखा सकते हैं। ए मैग्नीशियम तीव्र अभिक्रिया, बी एल्यूमीनियम मैग्नीशियम से कम तीव्र अभिक्रिया, सी जिंक एल्यूमीनियम से कम तीव्र अभिक्रिया, डी आयरन जिंक से कम तीव्र अभिक्रिया, ई कॉपर कोई अभिक्रिया नहीं।